हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं कविता, स्वागत है आप सभी का। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ में शेयर करूंगी मेरी winter flowering plant शॉपिंग। सर्दियों के कुछ पौधे मैं लेके आई हूं जो आपको दिखाऊंगी एक एक करके कि कौन-कौन से winter flowering plant मैं लेके आई हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले ये रेड कलर का पिटूनिया है और ये सेकंड अगेन पिटूनिया का ही plant है। ये वाइट कलर का पिटूनिया है। पिटूनिया मुझे बहुत पसंद है, सर्दियों में ये भर भर के फूल देता है और बहुत सारी कलर वैरायटी में ये मिल जाता है, बहुत खूबसूरत लगता है देखने में। पिटूनिया ग्राउंड कवरिंग plant है, आप इसे ज़मीन में लगाएंगे तो बहुत अच्छे से ग्राउंड कवर कर देता है ये, और किसी भी गमले में लगाएंगे तो पूरा गमला ये भर देता है अपने फूलों से और उसको अच्छे से कवर कर लेता है। हैंगिंग बास्केट में बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगता है और साथ ही साथ है ना, हम इसके दो तीन प्लांट्स को मिक्स करके भी लगा सकते हैं, तो एक गमले में बहुत सारे कलर्स नज़र आएंगे आपको, बहुत खूबसूरत लगेंगे देखने में। तो पिटूनिया बहुत अच्छा सर्दियों का plant है और ये एक plant मुझे पच्चीस रुपये में पड़ा है। इसको हम सीड से भी ग्रो कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा टाइम लगता है, फिर पेशेंस रखना पड़ता है क्योंकि फिर वो फ्लावरिंग लेट करते हैं। तो मैं डायरेक्ट ही नर्सरी से ले आई हूँ। नर्सरी से लाने में थोड़ा सा आ, क्या फ़ायदा रहता है कि हम अपने कलर अपनी पसंद के अकॉर्डिंग उससे चूज़ कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ पे फिर फ्लावर खिले हुए होते हैं तो फिर हम देख के उसको ला सकते हैं कि हमें कौन सा कलर लेना है। तो that's why मैं नर्सरी से लेके आई हूँ इनको डायरेक्ट ही। ये dianthus का plant है, इसमें भी बहुत सारे कलर्स आपको देखने को मिल जाएंगे। ये भी मुझे पच्चीस रुपये का ही पड़ा है, तो ये बीस से पच्चीस रुपये में आसानी से आपको नर्सरी से मिल जाते हैं। इसकी कटिंग्स भी लग जाती है, इसके भी सीड्स ग्रो कर सकते हैं आप चाहें तो, और नर्सरी से भी डायरेक्ट परचेज़ करके हम इसे ला सकते हैं। फिर से ये पिटूनिया का plant है, पर्पल कलर का है, इसमें थोड़ा सा ऐसे वेलवेट टच आ रहा है, बहुत ही खूबसूरत लग रहा है ये भी। ये देखिए, तो पिटूनिया में बहुत सारे कलर आते हैं, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया। जिस नर्सरी से मैं लेके आई हूँ ना, उसका मैं वीडियो के लास्ट में एक क्विक टूर आप लोगों के साथ में शेयर करूँगी, तो आपको देखने को मिलेगा कि कितने सारे कलर्स इन प्लांट्स में अवेलेबल रहते हैं। ये verbina का plant है, क्लस्टर्स में फ्लावरिंग करता है, ये गुच्छों में फूल देता है। जैसे जैसे ये बड़ा होगा ना, पूरा फूलों से भर जाएगा और बहुत ही सुंदर लगेगा। तो सर्दियों में आप verbina भी ले सकते हैं, बहुत अच्छा flowering plant है। ये भी मुझे पच्चीस रुपये में ही मिला है। फिर से ये पिटूनिया है, इसमें वाइट कलर की आउटलाइन बनी हुई है और बीच में पर्पल कलर है, बहुत खूबसूरत लग रहा है ये भी। प्राइस सबका सेम ही है, पच्चीस रुपये में दस plant लेके आई थी और ये मुझे टू फिफ्टी रुपीज़ में मिले हैं। तो एक plant जो है वो पच्चीस रुपये का आया।
ये वर्बिना का plant है, ये पिंक कलर का वर्बिना है और पहले जो मैंने दिखाया था वो ये वाला रेड कलर का वर्बिना था। तो वर्बिना में भी बहुत सारी कलर वैरायटी आपको देखने को मिल जाती है। वाइट, पर्पल, रेड, पिंक, बहुत सारे कलर आपको वर्बिना में भी देखने को मिल जाएंगे। और ये लास्ट वाला plant जो है ये पिटूनिया का है, उसको स्टारलाइट पिटूनिया बोलते हैं। और ये जो बाहर वाली आउटलाइन है ये एक अलग वैरायटी है और ये बीच में जो वाइट कलर की लाइन दिख रही है ये स्टारलाइट पिटूनिया बोला जाता है। तो फ्रेंड्स ये सारे प्लांट्स थे जो मैं लेके आई हूँ आज, ये देखिए। तो फ्रेंड्स चलिए मैं आपको क्विक टूर दे देती हूँ इस नर्सरी का जहाँ से मैं ये प्लांट्स लेके आई हूँ, ताकि आप देख सकें कि कितनी सारी कलर वैरायटी में ये प्लांट्स अवेलेबल है। तो ये पिटूनिया आप देख सकते हैं, भर भर के कलर है इसमें, कोई सा भी कलर आप चूज़ कर सकते हैं। इधर ये डायंथस की कलर वैरायटी है और ये है डहलिया, सर्दियों के प्लांट्स का राजा है ये, बहुत बड़े फ्लावर होते हैं, बहुत सुंदर लगते हैं देखने में। इधर ये रोजेस लगे हुए हैं। सारे winter flower plant मैं नहीं लेके आई थी क्योंकि एक साथ फिर गमलों में लगाना थोड़ा सा मुश्किल रहता है, इतना टाइम नहीं मिल पाता है। तो जैसे जैसे इनको मैं गमलों में लगा दूंगी फिर मैं कुछ और प्लांट्स ऐड करूँगी। फिर इधर ये डॉग फ्लावर है, विंका है, विंका की भी बहुत सारी वैरायटी है। वैसे सदाबहार को गर्मियों में लगाना चाहिए लेकिन ये हमेशा फूल देता रहता है, तो सर्दियों में भी आप लगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये थे कुछ winter flowering plants जो मैंने आप लोगों के साथ में शेयर किए हैं। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर अच्छा लगा हो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को subscribe कर लीजिएगा। मिलते हैं।